हैं। और जो मज़े की बात है ना, you don't need to be worried during the interview. और यहाँ पे नर्वस का तो कोई पॉइंट ही नहीं है, क्योंकि आपका जो इंटरव्यू होता है वो स्टूडेंट्स ले रहे होते हैं, सीनियर स्टूडेंट्स, तो डेफिनेटली कोई परेशानी की बात नहीं होती, बड़ा नॉर्मल सा इंटरव्यू होता है। और ये मैं बातें अपनी तरफ से नहीं कह रहा, it is based on my experience and the seniors experience, जिनका admission हो चुका है और जिन्होंने अपना इंटरव्यू दिया था और admission लिया था, उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। I am going to reshoot this video more than ten times. कभी क्या होता था, मेरा भाई मुझे पानी लाने के लिए बोल देता था, कभी मुझे ड्यूरिंग शूटिंग दी वीडियो मुझे आ, मेरे भतीजे के रोने की आवाज़ आ जाती थी, कभी कोई मोटर चला देता था उसके शोर की आवाज़ आ जाती थी, और कभी माइक काम नहीं कर रहा होता था तो वॉइस मतलब कि रिकॉर्ड नहीं होती थी। तो the last one is the technical issue, और हर इशू का सलूशन ज़रूर होता है। डेफिनेटली इंटरव्यू है, इंटरव्यू के लिए भी आपको प्रैक्टिस करेंगे, so practice makes man perfect, तो आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। So today we will discuss that what kind of questions they will ask you in BS test interview. And first of all आपसे introduction का पूछा जाएगा कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। सो मैं आपको स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने uh, एक फॉर्मेट आपको दिखा दिया है कि how can you introduce yourself, और मैं आपको अपना introduction करवा के भी बता देता हूँ कि आपने किस तरह करवाना है। आपको कोई भी ज़्यादा मुश्किल में या या मुश्किल अल्फाज यूज़ करने की या निटी ग्रिटी में डिटेल्स में आपको अपना introduction करवाने की ज़रूरत नहीं है। आपने जस्ट सिंपल वर्ड्स में अपना introduction करवाना है। For example, my name is Mohammad Hanan Saleem, son of Mohammad Saleem. Then you have to tell about your father occupation. For example, my father is retired SDO from WAPDA. Then you have to tell about the place where you belong. So I belong to Sahiwal, Punjab, Pakistan. Then you have to uh, tell about your educational background. For example, I did my matric from APS Memorial in 2018 and I secured 81.6% marks. And then I did my FSc from Cadet College Okara in 2020 and I secured 71.6% marks. ये आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड हो गया फॉर अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स। फिर आपने उसके बाद अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताना है। For example, we are four brother and have a one sister and all my brothers are doing private jobs, जो वो काम कर रहे होंगे, and my sister is studying BS clinical psychology और whatever she she is doing, you have to tell.
Then you have to talk about your mother occupation. For example, my mother is a housewife. So simply my mother is a housewife. That's all about your introduction. कोई ज़रूरत नहीं है, I already said कि आप किसी निटी ग्रिटी या किसी डिटेल में पढ़ें, आपने सिंपल सा इंट्रोडक्शन करवाना है और ये इतना काफ़ी होता है। फिर उसके बाद इंट्रोडक्शन के बाद आपसे जो दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा, the most second common question is that why you are going to do this degree. For example, I am going to get admission in B S C S, तो फिर मैं बी एस सी एस ही क्यों करना चाहता हूँ, क्या वजह है? तो इसके लिए आपका कोई एक विजन होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, मैं बी एस सी एस इसलिए कर रहा हूँ कि मैं प्रोग्रामर बनना चाहता हूँ, या मैं बी बी ए इसलिए कर रहा हूँ कर रहा हूँ कि मैं एंटरप्रेन्योर बनना चाहता हूँ, अपना कोई बिज़नेस रन करना चाहता हूँ। इसके पीछे आपके पास कोई एक मिनट की स्टोरी होनी चाहिए जो आपने इमेजिन की हो कि मैंने ये करूँगा वो करूँगा। इस तरह एल एल बी के लिए आप कौन सी स्पेशलाइजेशन करेंगे, क्या करना चाहते हैं, आपको इस चीज़ का आइडिया होना चाहिए। तो ये दो कॉमन क्वेश्चन होते हैं। और जो मज़े की बात है ना, you don't need to be worried during the interview. और यहाँ पे नर्वस का तो कोई पॉइंट ही नहीं है, क्योंकि आपका जो इंटरव्यू होता है वो स्टूडेंट्स ले रहे होते हैं, सीनियर स्टूडेंट्स, तो डेफिनेटली कोई परेशानी की बात नहीं होती, बड़ा नॉर्मल सा इंटरव्यू होता है। और ये मैं बातें अपनी तरफ से नहीं कह रहा, it is based on my experience and the seniors experience, जिनका admission हो चुका है और जिन्होंने अपना इंटरव्यू दिया था और admission लिया था, उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। एंड थर्डली यही कि आपको मैंने उनका एक्सपीरियंस आप तक पहुँचाया, और अब आपने क्या करना है, first of all you have to subscribe my channel please, and secondly ये कि आपने जो test दिया है उसमें किस टाइप के MCQs आए थे वो आपने मेरे साथ लाजमी कमेंट में शेयर करने हैं, ताकि मैं आने वाले स्टूडेंट्स को आपका एक्सपीरियंस पहुंचा सकूं। Thank you so much. Easy रहें, इंशाल्लाह आपका admission 90% तक हो चुका होता है। Interview interview is just a formality. So that's all, thank you so much, अल्लाह हाफिज़।